जय हिंद दोस्तों, आज अपन पढ़ने जा रहे हैं 12th physics का फर्स्ट प्रैक्टिकल और प्रैक्टिकल है ohms law. ohms law का ऑब्जेक्ट लिखा हुआ है दोस्तों, to determine the resistance and resistivity of given wire and plot a graph between potential difference and current. दोस्तों ये अपने 12th physics का फर्स्ट प्रैक्टिकल है और ये अपन करने जा रहे हैं। इसमें दोस्तों सबसे ज़रूरी बात है कि एपरेटस क्या क्या चाहिए अपने। इसमें दोस्तों अपने पास सबसे पहले लिख रखा है रेजिस्टेंस वायर, ये अपने पास रेजिस्टेंस वायर है। फिर वोल्ट मीटर, ये अपने पास वोल्ट मीटर है जो कि वोल्टेज मापने के लिए काम आता है, मतलब पोटेंशियल मापने के काम आता है। उसके बाद एमीटर, ये एमीटर है, ये एमीटर अपने पास करंट मेज़र करने का काम करता है। उसके बाद रेहोस्टेट, ये रेहोस्टेट है, ये दोस्तों करंट को कंट्रोल करने का काम करता है। उसके बाद स्क्रू गेज, ये अपने पास एक स्क्रू गेज है। उसके बाद दोस्तों बैटरी चाहिए, ये अपने पास बैटरी है। उसके बाद की चाहिए, ये अपने पास की है। एंड कनेक्टिंग वायर्स, ये सारे के सारे कनेक्टिंग वायर्स हैं। इसके लिए दोस्तों अपने को यहाँ पे दिखाई दे रहा है सर्किट डायग्राम, ये है अपने पास सर्किट डायग्राम। इसके अकॉर्डिंग अपने को कनेक्शन करने हैं। सबसे पहले अपने को बैटरी से स्टार्ट करना है। बैटरी जो ये लिख रखा है, ये बैटरी हमेशा रेड वाला पॉजिटिव होता है और ब्लैक वाला नेगेटिव होता है। तो इसका बैटरी का जो पॉजिटिव टर्मिनल है वो आ रहा है दोस्तों अपना एमीटर के पॉजिटिव पर। ये अपना पॉजिटिव टर्मिनल ये आ रहा है एमीटर के पॉजिटिव से, और एमीटर का नेगेटिव है वो वोल्ट मीटर के पॉजिटिव पे जा रहा है। ये जा रहा है ये वोल्ट मीटर का पॉजिटिव, और वोल्ट मीटर का जो नेगेटिव है वो रेहोस्टेट पर जा रहा है। ये वोल्ट मीटर का नेगेटिव ये रेहोस्टेट पे कनेक्ट कर रखा है। और इसी तरीके से रेहोस्टेट का जो सेकंड वाला है ये जा रहा है इस की के ऊपर, ये की का सेकंड वाला बैटरी के नेगेटिव से, बैटरी के नेगेटिव से। दोस्तों ये सारे के सारे सीरीज़ में है, केवल और केवल वोल्ट मीटर और रेजिस्टेंस वायर जिसका अपने को रेजिस्टेंस फाइंड करना है, ये आपस में पैरेलल में जुड़े हुए हैं, बाकी सारे सीरीज़ में जुड़े हुए हैं। ये अपना रेजिस्टेंस वायर जुड़ा हुआ है वोल्ट मीटर के ऊपर, ये रहा। अब अपने को सबसे पहले दोस्तों ये अपना बैटरी है, इस एक्सपेरिमेंट को करने के लिए अपने को सबसे टफ रहता है अपना ऑब्जर्वेशंस लेना, ऑब्जर्वेशन टेबल। ऑब्जर्वेशंस लेने के लिए सबसे पहले अपने को लिस्ट काउंट फाइंड करना है। लिस्ट काउंट फाइंड करने का एक अलग से वीडियो भी बना रखा है, आप इसमें भी देखिए, और वो वीडियो उसका लिंक भी दे रखा है तो वो भी देख सकते हैं। सबसे पहले length of the resistance wire, इस रेजिस्टेंस वायर का लेंथ मैंने दोस्तों 10 सेंटीमीटर लिया है। ये जब अपन रेसिस्टिविटी फाइंड करते हैं तब यूज़ आता है, तो अपने को ध्यान से इसको मेज़र कर लेना है कितने सेंटीमीटर का, मैंने 10 सेंटीमीटर का लिया है। फिर उसके बाद least count of volt meter, volt meter का least count find करने के लिए फॉर्मूला दे रखा है range upon number of division.
इस दोस्तों ये जो वोल्टमीटर है अपने पास, इसका देखिए रेंज कितना है, लास्ट मैक्सिमम कितना मेजर कर सकता है, 3 मेजर कर सकता है। तो इसका रेंज 3 हो गया। And total number of division, total number of division कितना, यहाँ से यहाँ तक 10 लाइन होती है, 10, 20, 30, 40, 50, 60। तो अपना फॉर्मूला, जब अपन फॉर्मूले को अप्लाई करेंगे तो अपने पास क्या आ जाएगा दोस्तों, ये आ जाएगा अपने पास 3/60। जब इसको डिवाइड करेंगे तो अपने पास कितना आ जाता है, 0.05 वोल्ट। ये ध्यान रखना है दोस्तों। ये डिवाइड देखिए अगर आप दूसरा वीडियो देखेंगे तो उसमें आपको पता लगेगा कि जो लिंक दे रखा है उसको, तो कि ये कैसे फाइंड कर रहे हैं। फिर इसका एक अपने पास एक दूसरा एग्जाम्पल भी है, क्वेश्चन भी दे रखा है, तो उसको आप अच्छे तरीके से और समझ पाएंगे। उसके बाद least count of ammeter, least count ammeter का फाइंड करना है। तरीका वो का वो है, क्या है तरीका, रेंज कितना है दोस्तों इसका अपने को दिखाई दे रहा है, रेंज है इसका भी 3 और टोटल नंबर ऑफ डिवीज़न कितना है 10, 20, 30, 40, 50, 60, सेम वो का वो। तो क्योंकि ये मैं ले रहा हूँ इसका लिस्ट काउंट इस तरीके से, फॉर्मूला यही है, आपको फाइंड करना होगा। लेकिन यदि आप दूसरा वोल्टमीटर दूसरा एमीटर ले लेंगे तो आपके पास वैल्यू नहीं आ सकती है 0.05 एम्पियर। ओके, उसके बाद दोस्तों लिस्ट काउंट फाइंड करना है स्क्रू गेज का। स्क्रू गेज अपने 12th में भी 11th में भी काम आया है और 12th में भी आएगा। तो दोस्तों इसको लिस्ट काउंट फाइंड करने के लिए फॉर्मूला दे रखा है अपने पास, pinch upon number of division. तो ये इसके अंदर दो स्केल होती है, मेन स्केल और ये सर्कुलर स्केल। मेन स्केल के ऊपर देखो ये फर्स्ट 0 लिख रखा है, फिर 5 लिख रखा है और बीच में 5 लाइन्स हैं। मतलब सारी की सारी लाइन्स कितना है, 1 का है, 2, 3, 4 और फिर ये बड़ा वाला लाइन 5 का। तो 1 upon number of division, total number कितने हैं देखिए दोस्तों, आपको दिखाई दे रहा है ये 70, 80, 90, 100, मतलब 1 अपॉन 100। इसका लिस्ट काउंट कैसे निकालेंगे, 1 अपॉन 100 is equal to कितना आएगा, 0.01। और ये जो स्क्रू गेज है वो किस में मेजर करता है दोस्तों, देख रखा है mm के अंदर, तो इसका mm आएगा। अगर अपन सेंटीमीटर में चेंज करना चाहते हैं तो 0.001 सेंटीमीटर, 10 से डिवाइड करते हैं तो mm को सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर लिया जाता है। ये अपने पास ऑब्जर्वेशंस ले लिए हैं। अब अपने को सबसे टफ जो रहता है इस प्रैक्टिकल में वो होता है दोस्तों ऑब्जर्वेशन टेबल। ऑब्जर्वेशन टेबल बड़ा इजी है। ऑब्जर्वेशन टेबल जो है वो अपने पास दो होती है। सबसे पहली जो होती है वो होती है रेजिस्टेंस वायर के लिए और सेकंड होती है डायमीटर ऑफ रेजिस्टेंस वायर, इसका डायमीटर फाइंड करने के लिए। तो सबसे पहले अपन रेजिस्टेंस फाइंड कर लेते हैं वायर का। इसमें सबसे पहले लिख रखा है वोल्ट मीटर रीडिंग, इसके दो ब्लॉक हैं, नंबर ऑफ रिफ्लेक्टेड डिवीजन N1 into least count, least count जो अपन ने फाइंड किया है उसका। फिर एमीटर का भी इसी तरीके से, फिर रेजिस्टेंस फॉर्मूला क्या होगा, R is equal to V upon I, ये करेक्ट। ठीक है, अब अपन रीडिंग लेना शुरू करते हैं। रीडिंग लेने के लिए दोस्तों अपने को सबसे पहले बैटरी का स्विच ऑन कर देना है, इसको 2 वोल्ट पर सेट करना है। अभी ये 0 है, ये हो गया दोस्तों 2 वोल्ट। 2 वोल्ट पर सेट करने के बाद अपने को ये एक्सपेरिमेंट शुरू करना है। इसके लिए शुरू करने के लिए यहाँ पे अपन कुंजी को प्लग इन करेंगे, ये कुंजी को कर लिया है। फिर अब अपना ये एक्सपेरिमेंट शुरू हो चुका है। ये जो एक्सपेरिमेंट है दोस्तों, इसके अंदर अपने को क्या चेंज करना है, ये अपने को यहाँ से रेहोस्टेट को चेंज करके और रीडिंग लेना है। रेहोस्टेट को ये चेंज कर रहे हैं, ध्यान से देखना है। वोल्ट मीटर रीडिंग में चेंज आएगा, ये आ गया है। देखिए जब आप ध्यान से देखेंगे, फर्स्ट रीडिंग अपन ध्यान से ले रहे हैं, फिर आपको आइडिया आ जाएगा कि किस तरीके से रीडिंग लिया जाता है। देखिए इसका जो डिफ्लेक्टर है ये 0 से कुछ ऊपर चला गया है, तो नंबर ऑफ डिवीज़न ऑलमोस्ट 1 के आसपास है, तो कितना हो जाएगा 1। वोल्ट मीटर का रीडिंग कितना हो जाएगा, 1 हो जाएगा। यहाँ अपन लिख देंगे ये अपने पास वोल्ट मीटर का रीडिंग 1, 1 इंटू 0 पॉइंट लीस्ट काउंट कितना है 05। इसका जो आंसर आएगा वो अपन यहाँ लिखेंगे। फिर एमीटर का, एमीटर भी देख लेते हैं। एमीटर के अंदर रीडिंग देखिए दोस्तों कितना आ रहा है अपने पास रीडिंग, ये आ रहा है ऑलमोस्ट 0 है, फिर 0 1, 1 से भी आगे ऑलमोस्ट 2 के आसपास है, तो ये 2 है। इसका रीडिंग कितना आ गया है 2, तो अपन लिख देंगे 2। एमीटर का रीडिंग आया है अपने पास 2, 2 इंटू 0.05। आगे का कैलकुलेशन अपन बाद में करेंगे। ठीक इसी तरीके से अब वापस अगेन अपने को इसको रिपीट करना है। कैसे रिपीट करना है, इसके लिए अपने को रेहोस्टेट को चेंज करना पड़ेगा। रेहोस्टेट को चेंज करते हैं और वोल्ट मीटर पर नज़र रखनी है। ये वोल्ट मीटर पर नज़र रखी तो यहाँ पे ऑलमोस्ट बिल्कुल ठीक 2 हो गया है। ये कितना हो गया ध्यान से देखेंगे तो 1 से भी ऊपर, मतलब 2 हो गया है। तो वोल्ट मीटर में नंबर ऑफ डिफ्लेक्टेड कितने आ जाएंगे 2। अपन लिख देते हैं, ये लिखा अपन ने 2, 2 इंटू 0.05 इक्वल, यहाँ आंसर अपन यहाँ लिखेंगे, जो भी ये आंसर आ रहा है वोल्ट के अंदर आ रहा है। ठीक इसी तरीके से एमीटर का कितना आएगा अपने पास रीडिंग, ये एमीटर का देख लेते हैं।
ये एमीटर का रीडिंग अपने पास अपन ध्यान से देखेंगे तो ये 5 से थोड़ा सा कम है, बीच वाला डंडा 5 होता है, यहाँ तक 10 हो जाता है, तो ये 5 से कम मतलब 4 है। तो एमीटर का रीडिंग कितना आ गया अपने पास 4, ये आ गया 4, 4 इंटू 0.05। फिर ये कैलकुलेशन में तो आपको रीडिंग लेना समझ में आ गया होगा। इसी तरीके से अपन सारी रीडिंग लेंगे और सारी रीडिंग नोट कर लेंगे। ये अपने पास रीडिंग आ गई है, सारी की सारी अपन ने नोट करी है। इस तरीके से अपने पास ये रीडिंग आएगी। वोल्ट मीटर की रीडिंग 1 2 3 4 5 6 आ रही है, एमीटर की नंबर ऑफ डिफ्लेक्टेड 2 4 6 8 10 12 आ रहे हैं। इसको अपने को सारे के सारे लिस्ट काउंट से मल्टीप्लाई करना है, इसको भी लिस्ट काउंट से मल्टीप्लाई करना है और फॉर्मूले में वैल्यू रखनी है और अपना आंसर आ जाएगा। अपन स्टार्ट करते हैं कैलकुलेशन। ठीक है दोस्तों, कैलकुलेशन करते हैं। अब अपन कैलकुलेशन कर लेते हैं दोस्तों। 1 को 0.05 से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आता है 0.1 को किसी से भी मल्टीप्लाई करें उतना ही आता है 0.5 वोल्ट। 2 को 0.05 से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा 0.1 एम्पियर। और यहाँ पे V upon I 0.05 upon 0.1 करेंगे तो अपने पास आंसर कितना आएगा दोस्तों 0.5 ओम, क्योंकि रेजिस्टेंस की यूनिट ओम होती है। ठीक इसी तरीके से 2 को 0.05 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 0.1 वोल्ट आ जाएगा, 0.1 वोल्ट। ठीक इसी तरीके से 4 को 0.05 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 0.2 एम्पियर आ जाएगा। इसमें डिवाइड करेंगे तो 0.5 ओम ही आएगा। ठीक इसी तरीके से 3 को 0.05 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 0.15 वोल्ट। इस तरीके से 6 को 0.05 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 0.3 एम्पियर, फिर डिवाइड करेंगे तो 0.5 ओम आएगा। इसी तरीके से दोस्तों आप खुद मल्टीप्लाई करके देख सकते हैं। 4 इंटू 0.05 करेंगे तो 0.2 वोल्ट, फिर 8 को 0.05 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 0.4 एम्पियर, डिवाइड करेंगे V upon I करेंगे तो 0.5 ओम। ठीक इसी तरीके से 0.5 को 0.5 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 0.25 वोल्ट, 10 को 0.05 से मल्टीप्लाई करेंगे, 10 को 05 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 0.5। अच्छा, एक और बात आती है कि यहाँ पे 10 कैसे आ गया, इसके अंदर कन्फ्यूज़न हो सकता है, तो मैं आपको एक बार बता देता हूँ कि अपने पास एमीटर है, क्योंकि एमीटर की रीडिंग यहाँ 10 लिख रखी है, तो 10 कैसे आएगा? यहाँ पे पूरा 1 2 3 0.5 के यहाँ पे टोटल लाइनें कितनी होगी, 10 हो जाएगी ना। यहाँ पे इससे पहले 8 आया था, ये 8 रहा, तो यहाँ पे 0.5 लिख सकते थे, डायरेक्ट 0.5 लिखते तो फिर 0.5 05 से मल्टीप्लाई नहीं करते लिस्ट काउंट से। अपन नंबर ऑफ डिवीजन टोटल कितना लिखा, 60 लिखा था ना, लिस्ट काउंट फाइंड कर रहे थे तब, इसलिए अपने को यहाँ पे 10 लिखना पड़ा। फिर यहाँ पे 12, फिर ऐसे 13 14 15 16, इसके बाद 20 आता अगर आता रीडिंग तो, इसलिए 10 है और 12 भी आया हुआ है, इसलिए अपने को ध्यान रखना है, कंफ्यूज नहीं होना है। तो यहाँ पर दोस्तों अपन मल्टीप्लाई डिवाइड करेंगे V upon I, 0.25 में 0.5 का अगर डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा, 0.5 ओम ही आएगा। फिर इसी तरीके से 6 को 0.05 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 0.3 आएगा। इसी तरीके से 12 को 0.05 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 0.6 वोल्ट, ये भी वोल्ट, तो डिवाइड करेंगे जब तो अपने पास आंसर क्या आ जाएगा, 0.5 ओम, ये 0.5 ओम। ये अपने पास ये एक टेबल हो गया अपने पास कंप्लीट। अब चलते हैं सेकंड टेबल के ऊपर। सेकंड टेबल क्या कहता है दोस्तों, रेडियस फाइंड करना है इस वायर का। तो ये रेजिस्टेंस वायर है, इसका क्योंकि रेजिस्टिविटी फाइंड करते हैं इसलिए अपने को इसका रेडियस चाहिए। रेडियस फाइंड करते हैं किसकी हेल्प से, स्क्रू गेज की हेल्प से। तो ये अपन मैं वायर निकाल लेता हूँ। ये मैंने वायर निकाल लिया है जो कि रेजिस्टेंस वायर था, वोल्ट मीटर और रेजिस्टेंस वायर को पैरेलल में लगाया था। टेबल के अंदर मेन स्केल रीडिंग है, सर्कुलर स्केल रीडिंग के अंदर number of division into least count, total reading C is equal to A plus B, इसको और इसको टोटल को जो ऐड करेंगे, फिर उसके बाद इसका मीन निकालना है। सबसे पहले इसको क्या करना है, इसको ऐसे फिट करना है। ये दोस्तों अपन ने प्रैक्टिकल 11th के अंदर भी किया हुआ है। 11th के अंदर पूरा बड़ा प्रैक्टिकल था स्क्रू गेज का, तो अपने को 6 रीडिंग लेना था, और अभी 12th के अंदर बीच में आ रहा है तो अपने को सिर्फ 2 रीडिंग से ही काम चल जाएगा। इसको ऐसे टाइट कर लेना, कस लेना है, फिक्स कर लेना है यहाँ पे। दोस्तों यहाँ जब अपन देखते हैं तो यहाँ पे दोस्तों देखिए कि ये इसका मेन स्केल का जो रीडिंग है, मेन स्केल का, वो 0 दिख रहा है, तो मेन स्केल का रीडिंग हो गया अपना 0। सर्कुलर स्केल में number of division कितने दिख रहे हैं दोस्तों, नंबर ऑफ डिवीजन ये अप्रोक्सीमेट यहाँ से ध्यान से देखेंगे आपको तो दिखाई देगा, थोड़ा सा ध्यान से देखेंगे तो ये आ रहा है 20 से थोड़ा सा ऊपर। एग्जैक्ट अपनी लाइन जब मैच करेंगे तो आप देखेंगे, आप खुद जब करेंगे तो 22 के आसपास आ रहा है। तो यहाँ पे नंबर ऑफ डिवीज़न 22 लिखेंगे। 22 को किससे मल्टीप्लाई करेंगे, 0.001 से। जब मल्टीप्लाई करेंगे तो अपने पास आंसर कितना आएगा, 0.22। और जब C is equal to A plus B, ये अपने पास क्या आया है, B ही आया है, तो 0 को ऐड करेंगे तो कितना आ जाएगा अपने पास, 0.22 सेंटीमीटर। ओके, अब सेकंड रीडिंग जो लेना है, इसी वायर को यहाँ से हटाकर दूसरी जगह कैच करना है। दूसरी जगह कैच करते हैं, ये देखिए दूसरी जगह ऐसे टाइट कर लिया है, तो यहाँ पे भी अपने को दिखाई देगा कि मेन स्केल का रीडिंग तो 0 ही है, लेकिन सर्कुलर स्केल का रीडिंग 20 से अबाउ है, अप्रोक्स सॉरी 20 से डाउन है। अप्रोक्स कितना आ रहा है, 18 के आसपास, 18 लिख देते हैं। 0 ये 18, 18 को लिस्ट काउंट से मल्टीप्लाई करेंगे 0.001 से तो अपने पास 0.18 आ जाएगा, और 0 प्लस ऐड करेंगे तो 0.18 सेंटीमीटर। जब मीन फाइंड करना है तो मीन करेंगे, कैसे करेंगे, यहाँ करना है अपने को कैलकुलेशन। कैलकुलेशन करने के लिए दोस्तों सबसे पहले अब अपन कैलकुलेशन करेंगे। मीन डायमीटर चाहिए तो इन दोनों को ऐड करके 2 से डिवाइड करेंगे तो अपने पास क्या आ जाएगा, ऐड करके 2 से डिवाइड करेंगे तो अपने पास आ जाएगा 0.119 सेंटीमीटर। ये अपने पास डायमीटर आ गया। अब अपने को सबसे पहले कैलकुलेशन करनी है दोस्तों, इससे पहले वाली टेबल की लिखना पड़ेगा। ये कैलकुलेशन यहाँ तो अपन ने कर ली है, लेकिन अब कैलकुलेशन वाले पार्ट में पूरा का पूरा ये भी वापस करना पड़ेगा। कैसे करना पड़ेगा, ये अपने पास रीडिंग है, दिखाई दे रहा है आपको, यहाँ कैलकुलेशन करना है, कुछ नहीं है। पहले कैलकुलेशन में क्या लिखना है अपने को, R1 is equal to V1 upon I1। V1 का वैल्यू क्या है, यहाँ से 0.05 अपॉन I1 का 0.1 1, ये 0.1 is equal to कितना है 0.5 ओम। फिर R2 is equal to V2 upon I2 is equal to V2 का वैल्यू क्या आया 0.1 अपॉन I2 का 0.2 is equal to क्या आ जाएगा 0.5 ओम। ठीक है, ठीक इसी तरीके से अपन करेंगे R3 is equal to V3 upon I3। ये आपका पूरा का पूरा प्रैक्टिकल हो रहा है, आपको कुछ भी चीज़ ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं है और सारा का सारा यहाँ पे पूरा सिखाया जाएगा सारे प्रैक्टिकल। 0.15 अपॉन I3 का वैल्यू 0.3, तो अपना आंसर क्या आ जाएगा 0.5 ओम। इसी तरीके से R4 is equal to V4 upon I4 is equal to V4 का वैल्यू क्या 0.2 अपॉन 0.4, आंसर क्या आ जाएगा 0.5 ओम। ठीक इसी तरीके से R5 is equal to V5 upon I5 is equal to V5 का वैल्यू क्या 0.25 अपॉन I5 का 0.5, आंसर आएगा 0.5 ओम। इसी तरीके से 6, ये अपने पास टोटल सारा का सारा रीडिंग आ गया है। ये अपन ने पहले ही कर दिया था, यहाँ लिख रखा है सारा का सारा, लेकिन ये कैलकुलेशन करने के मार्क्स मिलते हैं इसलिए अपने को करना जरूरी है। अब इसका मीन रेजिस्टेंस निकालना है, क्या निकालेंगे, Mean R is equal to क्या आएगा R1 plus R2 plus R3 plus R4 plus R5 plus R6 upon 6। जब वैल्यू लिख के सोल्व करेंगे तो अपना फिर वही आएगा 0.5 ओम। ये अपना मीन are का आंसर है। अब अपने को फाइंड करना है दोस्तों रेजिस्टिविटी। रेजिस्टिविटी फाइंड करने के लिए रेजिस्टिविटी का फॉर्मूला क्या है, जो अपन ने फर्स्ट में पढ़ा था रेजिस्टिविटी का फॉर्मूला। रेजिस्टिविटी का दोस्तों फॉर्मूला होता है ये, थ्योरी के अंदर अपन लिखेंगे, थ्योरी के अंदर तो रेजिस्टिविटी का फॉर्मूला है अपने पास rho is equal to R A upon L, यही फॉर्मूला अप्लाई करना है। अब अपने को फाइंड करना है रेजिस्टिविटी। रेजिस्टिविटी को रो लिखते हैं, रो is equal to क्या होता है R A upon L, R A upon L, ये फॉर्मूला होता है। आर क्या है ohm, rho is equal to R का वैल्यू क्या आया था 0.5 इंटू ए क्या होता है पाई आर स्क्वायर, ए का मतलब area upon L, L length कितना लिया था दोस्तों, सबसे पहले जो ऑब्जर्वेशन लिखे थे अपन ने, ऑब्जर्वेशन के अंदर लेंथ ऑफ रेजिस्टेंस लिखा था। देखिए आप, ये मेरे पास है length is equal to 10 centimetre, तो अपने को 10 लिखना है।
लिख देंगे। क्या लिखेंगे, R is equal to 0.5 ohm और L is equal to 10 centimetre. और यहाँ पे अपने पास R जो रेडियस चाहिए वो अपने पास D diameter है, D है, D is equal to क्या होता है 2R, तो R is equal to हो जाएगा D upon 2। ठीक है, तो अपने पास R का वैल्यू कितना है, D का वैल्यू कितना है दिया हुआ, D का वैल्यू यहीं पे इसी पेज पे लिखा हुआ है, D का वैल्यू है ये 0.119, 0.119, 0.119 upon 2 is equal to R। तो R का अपना आंसर आ जाएगा दोस्तों 0.059 सेंटीमीटर, यही लिखना है। तो रो is equal to हो जाएगा अपने पास 0.5 इंटू पाई, पाई का वैल्यू कितना होता है 3.14 इंटू are, are कितना है 0.059 स्क्वायर अपॉन 10। इसको खुद लिख के मल्टीप्लाई करके सॉल्व कीजिए। जब इसको सॉल्व करते हैं तो अपने पास आता है दोस्तों 0.0054, 0.0054 अपॉन 10। क्या आंसर आ रहा है, ओम इंटू सेंटीमीटर में, ये अपना आंसर आ रहा है ओम इंटू सेंटीमीटर। अब यदि अपन क्या करते हैं, ये पॉइंट हटाते हैं तो कितने जीरो लग जाएंगे, 1 2 3 4। तो रो is equal to इसको क्या लिख सकते हैं, 54 upon 10 power 1 2 3 4 1 2 3 4 5, 10 power 5 ohm into centimetre. और इसको आगे सोल्व करें तो अपने पास क्या आ जाएगा, 54 into 10 power minus 5 ohm into centimetre. अब दोस्तों यदि अपन 10 की पावर -4 रखें और एक को इधर भेजें तो इसको ऐसे भी लिख सकते हैं 5.4 into 10 power minus 4 ohm into centimetre. अब रेजिस्टिविटी का यूनिट होता है ओम इंटू मीटर। क्या होता है दोस्तों, ओम इंटू मीटर। तो rho is equal to centimetre को मीटर में चेंज करने के लिए 100 से डिवाइड करते हैं, तो डायरेक्ट ही लिख देता हूँ 5.4 into 10 power minus 6 ohm into metre. ये अपने पास रेजिस्टिविटी का आंसर है। इस तरीके से ये प्रैक्टिकल कंप्लीट होता है दोस्तों, कैलकुलेशन भी कंप्लीट होता है। सिर्फ और सिर्फ आपको एक ग्राफ बनाना होता है, केवल आप ग्राफ बनाते हैं और आपका प्रैक्टिकल कंप्लीट हो जाता है।
ये आपका ग्राफ रहा दोस्तों। अगर इतनी मेहनत करी है दोस्तों, अगर आपको सही तरीके से समझ में आया है, पूरी तरीके से रिकॉर्ड में किस तरीके से लिखना है ठीक वैसा का वैसे ही लिखा है, वैसा का वैसा समझा है अपन ने दोस्तों, समझ में आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। इस चैनल के ऊपर दोस्तों आपको 12th physics और 11th physics के सारे के सारे प्रैक्टिकल मिलेंगे, सरल लैंग्वेज में, पूरी की पूरी फाइल में कैसे लिखना है उस तरीके से। ओके दोस्तों, thank you so much.